हाय गाइस साहिल here. तो भाई अभी जब से मेरे को नए नए लोग मेरे से जुड़ रहे हैं तो सब लोग मेरे से दोबारा दोबारा सेम रिपीटेड क्वेश्चंस पूछ रहे हैं कि भाई आप कौन सी यूनिवर्सिटी में हो, आप क्या कोर्स कर रहे हो। तो भाई जो लोग नए जुड़े हैं, welcome to my YouTube channel. तो मैं अभी इधर यूके आया हूँ और मैं इधर एमएससी फाइनेंस कर रहा हूँ ब्रुनेल यूनिवर्सिटी से। और जो सबसे बड़ा एक जो सबसे ज़्यादा पूछा जाने वाला टॉपिक है वो है कि PLACEMENT YEAR क्या होता है, या आपने PLACEMENT YEAR लिया है या नहीं लिया है। तो आज हम PLACEMENT YEAR या SANDWICH YEAR जिसको बोलते हैं यूके में आपके कोर्स के साथ, तो उसके बारे में आज हम पूरी अच्छे से बात करेंगे कि PLACEMENT YEAR क्या होता है, आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, या क्या उसके प्रोज एंड कॉन्स हैं PLACEMENT YEAR के। तो भाई PLACEMENT YEAR का ये मतलब है कि PLACEMENT YEAR ना आपके कोर्स के साथ, जैसे कि ना सबको इधर पता ही है कि यूके की सबसे बड़ी एजुकेशन जो लोग यूके से करने करते हैं ना, उनका सबसे ज़्यादा बेनिफिट यूके में क्या है कि आपके ना एक ईयर की एजुकेशन है। मतलब सारे masters program almost every other university UK में आपको एक साल की मास्टर्स प्रोवाइड करती है और वो वर्ल्ड वाइड वैलिड है। उसमें आपको ऐसा नहीं है कि अगर आपको एक साल, आपने एक साल की मास्टर्स करी है या आपके साइड वाले किसी दूसरे कैंडिडेट ने या जॉब के लिए किसी भी किसी दूसरे बंदे ने अगर दो साल की मास्टर्स करी है तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है कि उसको ज़्यादा प्रेफरेंस मिलेगी और आपको कम मिलेगी। वो आप इधर का कोर्स स्ट्रक्चर, उनका क्रेडिट्स, उनका प्रोग्राम ऐसे डिजाइन करा गया है कि आपको एक साल में आप वो मास्टर्स डिग्री कर सकते हो और वो इंटरनेशनली या वर्ल्ड वाइड सारे से वैलिड है। तो PLACEMENT YEAR से होता क्या है कि आपका कोर्स की लेंथ ना दो साल हो जाती है, कि मतलब एक साल आप पूरा अपना पढ़ाई कर रहे हो और फिर आपको उसके साथ एडिशनल एक साल आपका PLACEMENT YEAR है कि आप अपने कोर्स से रिलेटेड वर्क एक्सपीरियंस गेन करोगे या किसी कंपनी के लिए प्लेसमेंट करोगे एक साल के लिए। तो वहां पे PLACEMENT YEAR काम आता है। और जो मेजोरिटी ऑफ पीपल के लिए ये चीज़ है जो वो मतलब जो भी जिनको प्लेसमेंट ऑप्ट करना चाहिए वो ये है कि जिन लोगों ने बिल्कुल बैचलर्स करी है और उनका कोई भी वर्क एक्सपीरियंस नहीं है, उसके बाद ही उन लोगों ने एनरोल कर लिया है पोस्ट मतलब पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए या मास्टर्स के लिए, तो उनको PLACEMENT YEAR लेना चाहिए ताकि उनके लिए बेनिफिशियल हो, उनको आगे जॉब लेने में कोई दिक्कत ना हो। और सबसे बड़ा फ़ायदा इस चीज़ का ये है कि आपको एक साल का स्टे बैक मिल रहा है, लेकिन उसमें भी मतलब थोड़ी सी कॉम्प्लिकेशंस हैं। तो जो PLACEMENT YEAR का कॉन्सेप्ट है ना वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। तो जैसे कि मैंने ऑल्दो मेरे पास तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस था और उसके बाद भी मैंने PLACEMENT YEAR लिया, वो मैं वीडियो के बाद में बताऊंगा कि मैंने क्यों लिया, क्या करा। लेकिन अगर मैं बात करूं कि मैंने PLACEMENT YEAR लिया तो मैं अपना एग्जाम्पल समझाता हूँ। तो मैंने एनरोल करा था सितंबर 2021 के लिए, ठीक है। और मेरा कोर्स या मेरे अगर कोई बंदा कोर्स खत्म, मैं अगर अपनी नॉर्मल बिना PLACEMENT YEAR की बात करता तो मेरा कोर्स खत्म होता सितंबर 2022 में और मेरे को डिग्री मिल जाती सितंबर में या अक्टूबर नवंबर, जो भी मतलब एक दो महीना लग जाता है। लेकिन मैंने क्योंकि PLACEMENT YEAR लिया है तो मेरा कोर्स बन गया है अब सितंबर 2021 से लेके सितंबर 2023 तक।
और उसके बाद अब सीन क्या है कि इसमें थोड़ी सी कॉम्प्लिकेशन पता है क्या है कि अभी जैसे कि ना हमारा कोर्स स्ट्रक्चर ऐसा है कि ना मेरे अप्रैल में या मई तक ना सारे एग्जाम्स खत्म हो जाएँगे, और फिर जो मेरे मई से लेके सितंबर तक का पीरियड है उसके बीच में, मतलब उन तीन महीनों में, मतलब अगस्त तक मेरे ख्याल से मेरे को अपनी डेजर्टेशन कंप्लीट करनी है। तो वो डेजर्टेशन का तीन महीने का पीरियड है जहाँ पे आप आराम से अपनी डेजर्टेशन बना सकते हो। लेकिन अगर, क्योंकि मैंने इस कोर्स के, मैं अगर अपने प्रोग्राम की बात करूँ तो मैंने PLACEMENT YEAR लिया हुआ है, तो मेरे को डेजर्टेशन अभी नहीं करनी है। मैं मई के बाद ही मैं फुल टाइम अपनी प्लेसमेंट के लिए काम कर सकता हूँ किसी भी कंपनी के साथ या जहाँ पे भी मेरे को प्लेसमेंट मिल रही है। तो मेरे को क्या होगा कि अभी मेरे जैसे ही एग्जाम खत्म होंगे, मैं अप्रैल मई के बाद डायरेक्ट मैं अपने प्लेसमेंट पे चला जाऊँगा और एक साल का मैं काम करूँगा, ठीक है। तो अभी जैसे कि अप्रैल मई 2022 में से मैं काम करना स्टार्ट करूँगा और अप्रैल मई 2023 तक मैं काम करूँगा, और उसके बाद जो तीन चार महीने बचेंगे अप्रैल से लेके अप्रैल 2023 से लेके सितंबर 2023 तक, फिर मेरे, मैं पार्ट टाइम पे शिफ्ट हो जाऊँगा और फिर मेरे को अपना प्रोजेक्ट, मतलब अपना जो डेजर्टेशन है वो कंप्लीट करना है। तो अभी मेरे को एक साल मिलेगा अप्रैल मई से पूरा फुल टाइम काम करने का, और फिर जो मुझे अभी को स्टेट ये अपनी डेजर्टेशन देनी थी ना, जो अगर मान लो मैं PLACEMENT YEAR नहीं लेता तो मेरे को अप्रैल 2022 से लेके सितंबर 2022 तक की जो प्लेसमेंट देनी थी वो मेरे नेक्स्ट ईयर पे शिफ्ट हो गई और उस बीच में फुल टाइम काम नहीं कर सकता हूँ। तो ये प्लेसमेंट का कॉन्सेप्ट है। तो अब इसका फायदे की बात करते हैं। फायदा ये है कि आप डायरेक्टली आप फुल टाइम पे शिफ्ट कर लोगे तो आपको इतनी दिक्कत नहीं आएगी, आप अपने लिए सेविंग्स कर सकते हो, आपने जो over the period of last twelve months खर्चा करा है वो आप इमीडिएटली रिकवर करने का आपके पास चांस है, क्योंकि ऑब्वियसली अगर आप फुल टाइम काम करोगे तो आपके पास कुछ ना कुछ सेविंग्स बचना स्टार्ट हो जाएँगी। तो आप अपना लोन अगर आपने ले रखा है या अगर आपने वैसे बोरोइंग्स करी है कहीं से तो आप वो रीपे करना स्टार्ट कर सकते हो या खुद के लिए सेव करना स्टार्ट कर सकते हो। तो ये एक बेनिफिट है PLACEMENT YEAR का। लेकिन इधर ही ड्रॉबैक ये है कि बहुत सारी कंपनीज अगर आपको नॉर्मली प्लेसमेंट मिल रही है ना तो, तो वो प्लेसमेंट ऐसी होगी कि वो एक साल के लिए वैलिड है और फिर आपको दोबारा जॉब सर्च करनी पड़ेगी। तो वो एक हेक्टिक टास्क है जो मेरे को सबसे बड़ा कौन लगता है। या फिर अगर आपको डायरेक्टली जॉब मिल जाती है ना, जैसे कि बहुत सारे लोगों को जॉब मिल जाती है इधर डायरेक्ट, तो वो भी उसको एज अ प्लेसमेंट दिखा देते हैं। लेकिन फिर कुछ कंपनीज ऐसी होती हैं जो लास्ट का जो आपको नेक्स्ट ईयर तीन महीने वाला पीरियड आएगा ना आपका, जो मतलब अगर मैं अपना एग्जांपल कंटिन्यू करूँ तो अगर मैं अप्रैल 2023 से लेके और सितंबर 2023 तक का जो पीरियड आएगा जहाँ पे मेरे को अपनी डेजर्टेशन कंप्लीट करनी है, तो बहुत सारी कंपनीज ना उधर नखरे करती हैं कि आप अभी पार्ट टाइम शिफ्ट हो रहे हो या हम तो नहीं चाहते हैं कि आप पार्ट टाइम शिफ्ट हो, क्योंकि आपने एक साल में आप अपनी एक प्लेस बना लेते हो ऑर्गेनाइजेशन में, आपकी ट्रेनिंग्स वगैरह कंप्लीट हो जाती है, तो आपसे कंपनी कुछ चीज़ें हैं जो आपसे कंपनी आउटकम में चाहती हैं, लेकिन because of restriction on your visa कि आपका 20 साल का ही वर्क आवर्स की लिमिट हो जाती है उसके बाद, तो आप नहीं कर पाते हो। तो बहुत सारी कंपनीज उधर आपको मतलब ले ऑफ कर सकती हैं या वो क्या पता एग्री ना करे तो आपको अपनी ऐसी कंपनी ढूंढनी पड़ती है या उनको आप को पहले ही बताना पड़ता है कि मेरे साथ ऐसा ऐसा सीन है और मैं अगले एक साल के बाद मैं आपके साथ फुल टाइम काम नहीं कर पाऊंगा तीन चार महीने के लिए। तो ये थोड़ी सी कॉम्प्लिकेशन आ जाती है। इसके अलावा जो एक फ़ायदा है वो आपका एक साल का स्टे बैक बढ़ जाता है। तो जैसे कि आज की डेट में ना यूके गवर्नमेंट आपको दो साल का पीएसडब्ल्यू देती है। जैसे अगर आप एक साल का कोर्स कर रहे हो ना, कोई भी कोर्स अगर सिक्स मंथ से ज़्यादा की ड्यूरेशन में है तो वो आपको टू इयर्स का पोस्ट स्टडी वर्क वीज़ा के लिए वैलिड करता है और आप वो भर सकते हो। मतलब आप अप्लाई कर सकते हो और आप कोई भी जॉब कर सकते हो इररिस्पेक्टिव ऑफ कि आप कौन सी फील्ड में कर रहे हो। अब जैसे कि मैं इधर फाइनेंस एमएससी फाइनेंस करी है तो मैं ऊबर ड्राइविंग का भी काम कर सकता हूँ इधर, या मैं कोई भी नॉर्मल मैकडी में भी काम कर सकता हूँ पीएसडब्ल्यू पे। लेकिन प्लेसमेंट में आपके साथ ऐसा नहीं है, प्लेसमेंट में आपको आपकी रेलेवेंट फील्ड का ही काम करना पड़ेगा, आप नॉर्मल काम नहीं कर सकते हो या आप आउट ऑफ योर फील्ड काम नहीं कर सकते हो, आपको अपनी ही फील्ड से रिलेटेड काम करना पड़ेगा। और लेकिन फिर भी PlacementYear अगर आप लोगे तो PlacementYear से क्या होगा कि आपके पास ना three year stay back option बन जाता है, जो आपका अगर आप विदाउट PlacementYear लेते हो तो आपको दो साल का ही मिलता है कि आपने एक साल डिग्री करी और उसके बाद एक साल आप प्लेसमेंट पे और दो साल आप पीएसडब्ल्यू पे। और अगर आप नॉर्मली विदाउट प्लेसमेंट लेते हो तो आपको सिर्फ दो ही साल मिलते हैं, एक साल आपकी डिग्री के और दो साल आपके बाद आपको जॉब ढूंढने के लिए या आपको जॉब करने के लिए, उसके बाद आपको टीयर टू चाहिए ही चाहिए। तो ये सारे पॉइंट्स हैं जो PlacementYear के फायदे हैं। लेकिन अगर मैं नुकसान की बात करूं PlacementYear का, तो नुकसान ये है कि एक तो आपको अपनी रेलेवेंट फील्ड में जॉब मिलनी चाहिए जो कि कई बार नहीं मिलती है, या फिर अगर आपको जॉब मिल भी जाती है तो वो जो कंपनी वाला सीन आता है कि आपको एक साल के बाद फिर पार्ट टाइम पे स्विच करना है, तो बहुत सारी कंपनी उन टर्म्स के लिए एग्री नहीं करती हैं क्योंकि एक साल बहुत ज़्यादा पीरियड हो जाता है और आप अपने आप को एस्टेब्लिश कर लेते हो उस कंपनी में, आपको एक प्रॉपर असाइंड रोल्स और रिस्पॉन्सिबिलिटीज मिल जाती हैं, जिसके बाद अगर आप वापस पार्ट टाइम पे जाते हो तो कंपनीज को प्रॉब्लम होती है। और इधर इलीगल का कोई काम होता नहीं है कि कंपनीज आप आप अपनी कंपनी के साथ सेटिंग कर लो कि बाकी पैसे मेरे को कैश में दे दो, तो ऐसा रिस्क कोई नहीं लेता इधर, मतलब इंडिया वाला सीन नहीं है इधर। तो अभी जो मेन क्वेश्चन आता है ना कि आपको PlacementYear लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, जैसे कि मैं सब लोगों को ये सजेस्ट करूंगा कि आप यूके से या आप मतलब इंडिया में जब भी आप यूके के लिए अप्लाई कर रहे हो और आपकी पसंद की यूनिवर्सिटीज, मतलब सारी यूनिवर्सिटीज भी PlacementYear नहीं देती हैं, लेकिन अगर आपकी यूनिवर्सिटी आपको PlacementYear का ऑप्शन दे रही है तो लेके आओ, क्योंकि अगर आप यहाँ से मतलब यहाँ आप अपने कोर्स के बीच में भी अप्लाई कर सकते हो या कैंसिल कर सकते हो PlacementYear को, लेकिन अगर आप उसके बाद रिजेक्ट करोगे PlacementYear को या यहाँ से अप्लाई करोगे तो वीज़ा में आपको कॉम्प्लिकेशन आती है। अगर आप वहाँ, जैसे कि अगर मैं अपनी बात करूँ तो मेरा कोर्स क्योंकि अभी मेरे कैस में PlacementYear के साथ था तो मेरे को जैन ट्वेंटी थ्री तक वैलिड है, मतलब मेरा सितंबर ट्वेंटी टू से स्टार्ट हुआ और फिर मेरा सितंबर।
ट्वेंटी फोर में खत्म होएगा और उसके बाद कुछ ग्रेस पीरियड होता है तो मेरे को जैन ट्वेंटी फोर तक का वैलिड वीजा मिला हुआ है। मेरा बीआरपी पे जो वैलिडिटी है वो जैन ट्वेंटी फोर तक की है। तो मैं सब लोगों को ये सजेस्ट करूंगा कि अगर आपकी यूनिवर्सिटीज आपको PLACEMENT YEAR का ऑप्शन दे रही है तो आप PLACEMENT YEAR लेके आओ, उसको कंटिन्यू करना है या नहीं करना है वो आपके ऊपर है टोटली, और उसका कोई आपको नुकसान नहीं है। मतलब उसके पैसे भी, क्योंकि ना PLACEMENT YEAR की भी ना फीस होती है जो कि एक डेढ़ लाख रुपए के बीच में होती है। जितना पीएसडब्ल्यू एक साल का लगता है ना, जैसे दो साल का पीएसडब्ल्यू मेरे ख्याल से ढाई लाख रुपए होता है, तो उसका हाफ मतलब एक डेढ़ लाख रुपए आपको जितना आप प्लेसमेंट पीएसडब्ल्यू के लिए दोगे ना उतना ही आपको PLACEMENT YEAR के लिए देना है। तो आपको कोई नुकसान नहीं है, आप आराम से उसके लिए दे सकते हो। आप आराम से अपने PLACEMENT YEAR के साथ आओ, आपको रखना है नहीं रखना है आपके ऊपर यहाँ पे चॉइस है, आप उसको आराम से कंटिन्यू करना है नहीं करना है आप अपने हिसाब से देखो। आपको प्लेसमेंट मिल रही है या आपको डायरेक्ट जॉब मिल रही है तो आपको प्लेसमेंट की जरूरत नहीं है। अगर आपको थोड़ा सा स्ट्रगल कर रहे हो और आपको चाहिए कि आप थोड़ा सा स्टे बैक टाइम बढ़ा लो तो आप PLACEMENT YEAR ले लो। और आप ऐसा भी कर सकते हो कि ना आप इंडिया या जैसे कि बहुत सारे मेरे इधर से दोस्त ऐसे हैं जो इंडिया पाकिस्तान में रह रहे हैं, उनको इधर की प्लेसमेंट नहीं मिली तो उन लोगों ने क्या करा, अपने होम कंट्री में कहीं अप्लाई करा, या उन लोगों ने क्योंकि अपने उधर हो जाता है थोड़ा सा सेटिंग पे, तो उधर उन लोगों ने वहां से सर्टिफिकेट मंगवाए और इधर आके मतलब अपनी यूनिवर्सिटी में सबमिट कर दिए। तो उसके बाद क्या हुआ कि वो लोग उनको बोल रहे हैं कि हम रिमोटली काम करेंगे, तो उनको यूके में स्टे बैक का ऑप्शन मिल गया। ऑल्दो उनको यूके में कोई जॉब नहीं मिली है लेकिन उनका स्टे बैक पीरियड बढ़ रहा है, तो वो एक एडवांटेज है, आप वो भी यूज कर सकते हो। और वो साइड बाय साइड क्या कर रहे हैं, इधर नॉर्मल PART TIME JOB कर रहे हैं ऊबर वगैरह में, और फिर अपना उसके बाद वो लोग इधर अपनी एक्चुअल जो उनकी फील्ड की जॉब है वो सर्च कर रहे हैं। तो वो आप मतलब ऑप्शन कंसिडर कर सकते हो अगर आपको यहाँ पे जॉब नहीं मिल रही है और आपको थोड़ा सा स्टे बैक का टाइम बढ़ाना है, तो ये एक बेटर ऑप्शन है। लेकिन अब मैं अगर मैं अपने केस की बात करूं तो मैं अभी PLACEMENT YEAR अपनी कैंसिल करवा रहा हूँ, क्योंकि मुझे नहीं लग रहा है, क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी एक यूके फर्म के साथ मैं काम कर रहा हूँ और मेरे पास ऑलरेडी इंडिया से भी एक्सपीरियंस था जो कि जिस फर्म के यूके में ऑपरेशंस थे, तो मैं कंटिन्यू नहीं कर रहा हूँ। क्योंकि देखो अभी ना मेन अभी हमारा जो भी स्टे बैक का ऑप्शन है या कुछ भी ऑप्शन है ना, वो ये है कि आपको ना अगर मैं आईएलआर या पीआर की बात करूँ ना यूके में, तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट ये है कि आपको ना पाँच या तो आप लीगली टेन ईयर्स रहो इस कंट्री में तो आपको आईएलआर के लिए एलिजिबल हो, या आप टीयर टू में पाँच साल के लिए अगर आप अगर आप टीयर टू वीजा पे हो ना, पाँच साल टीयर टू मतलब स्किल्ड वीजा, तो अगर आप उस पे हो तो आपको आईएलआर या पीआर मिलेगी। लेकिन कौन चक्कर क्या है, जो पीएसडब्ल्यू वाला है वीजा है या जो PLACEMENT YEAR वाला वीजा है वो वैलिड नहीं है टीयर टू के लिए, तो आपके ना ईयर्स काउंट नहीं होते हैं। और अगर नॉर्मल अगर मैं कोई भी लीगल जो दूसरी कंडीशन है कि आप दस साल रहो तो भी हमारे जैसे एक साल पढ़ाई का और एक साल प्लेसमेंट का और दो साल आपका नॉर्मली आप पीएसडब्ल्यू पे रह रहे हो तो भी आपके चार ही साल हो रहे हैं। तो इन एनी केस हमें टीयर टू पे शिफ्ट होना है अगर हमें यूके में सेटल होना है तो। तो इस चीज के चक्कर से आपको टीयर टू की जॉब सिक्योर करनी ही करनी है। तो मतलब लोगों को ऐसा भी होता है कि आपको ना डायरेक्टली भी टीयर टू की जॉब्स मिल जाती है कि राइट आफ्टर योर ग्रेजुएशन या आप पोस्ट ग्रेजुएशन या मास्टर्स कर रहे हो, उसके बाद आपको टीयर टू की जॉब मिल जाती है, लेकिन वो थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है। तो उस चीज़ को अगर उस ट्रेंड से आपको बचना है तो आपको टीयर टू की जॉब के लिए आपको वर्क एक्सपीरियंस दिखाना पड़ेगा। आपको वर्क एक्सपीरियंस दिखाना ही पड़ेगा इधर। वो वर्क एक्सपीरियंस कैसे गेन होगा, या तो आप PLACEMENT YEAR लो या आप पीएसडब्ल्यू लो। लेकिन मेरा ये पॉइंट है कि अगर आप पीएसडब्ल्यू ले रहे हो और आपके पास दो साल का रेलेवेंट एक्सपीरियंस हो जाता है, तो रेदर देन आप PLACEMENT YEAR लो तो आप पीएसडब्ल्यू ले सकते हो, क्योंकि पीएसडब्ल्यू में आप अगर आपको दो साल के वर्क एक्सपीरियंस पे भी अगर आप टीयर टू सिक्योर नहीं कर पा रहे हो ना, तो फिर आपको कुछ करने की जरूरत है, कुछ गलत आप कर रहे हो या आपकी फील्ड अच्छी नहीं है या आपकी जो भी टाइप की आप जॉब कर रहे हो उधर उसका यूके में स्कोप नहीं है। क्योंकि ऐसा नहीं होगा कि अगर आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस है और तब भी आपको जॉब करने में स्ट्रगल होगी, क्योंकि तब आपके पास यूके एजुकेशन होगी, आपके पास यूके एक्सपीरियंस होगा, तो टीयर टू जॉब आपको आराम से मिल जाएगी। तो PLACEMENT YEAR वहाँ पे थोड़ा सा ड्रॉबैक कर देता है। प्लस मेरे पास ना बहुत सारी क्वेरीज भी आती है और मैं मैं भी अगर अगर मैं अपने भी सोचूं कि अगर मान लो मेरे को जैसे कि कुछ कंट्रीज ऐसी हैं जैसे कि ऑस्ट्रेलिया हो गई या कनाडा हो गई जहाँ पे पीआर पॉइंट बेस्ड सिस्टम है, तो बहुत सारे लोग अप्लाई करते हैं। जैसे मेरे पास अभी पोस्ट ग्रेजुएशन हो जाएगी मेरी और मेरे पास मास्टर डिग्री है, प्लस मेरे पास यूके का मतलब रेलेवेंट एक्सपीरियंस है थ्री प्लस ईयर्स का, तो मैं डायरेक्टली अपनी पीआर अप्लाई कर सकता हूँ कंट्रीज लाइक ऑस्ट्रेलिया, कनाडा। लेकिन क्योंकि अगर मान लो मैं PLACEMENT YEAR लेता हूँ तो मेरा डिग्री एक साल के लिए पोस्टपोन हो जाती है, तो मैं वो वाला मेरा ऑप्शन खत्म हो जाता है। तो इन सबसे अगर आपको मतलब वो आपको देखना पड़ेगा कि आप मतलब सजेस्ट मैं यही करूंगा कि सब लोग यूके से आ रहे हो तो अपना PLACEMENT YEAR लेके आओ और फिर यहाँ पे फिगर आउट करो कि आपको चाहिए कि नहीं चाहिए। जैसे मेरे को अभी लग रहा है कि मुझे नहीं चाहिए, मैं अगर मेरे को टीयर टू पे जॉब मिलेगी तो मैं टीयर टू की जॉब करूंगा, वरना मैं पीएसडब्ल्यू पे शिफ्ट हो जाऊंगा और मैं अपना नॉर्मल होराइजन खोल सकता हूँ, ताकि मेरी, क्योंकि मेरे पास डिग्री मेरे पास होगी तभी मैं इंटरनेशनली कहीं पे भी अप्लाई कर सकता हूँ, बीट कनाडा, यूएस, ऑस्ट्रेलिया, कहीं पे भी। तो वो सारी चीज़ें या यूरोप में, तो वो सारी चीज़ें आपको देखनी है कि आप कैसे मतलब आपको ड्यूरिंग योर डिग्री कि आपकी कैसी जॉब मार्केट है, कैसे आपको अप्लाई करना है या कहाँ पे आपको अप्लाई करना है, तो वो आपको देखना पड़ेगा। लेकिन इंडिया से लेके आओ ताकि आपको इधर आके अपने घर वालों को तंग ना करना पड़े या आपको वीज़ा फॉर्मेलिटी से बचना है अगर, तो आप नॉर्मली यहाँ आके उसको कैंसिल करवा दो। कैंसिल करना बहुत ईजी है या कैंसिल कराने की भी जरूरत नहीं, क्योंकि इधर ना एक डेट होती है, उस डेट तक आपको अपना PLACEMENT YEAR सबमिट करना होता है। अगर आपके पास वो प्लेसमेंट लेटर आपने नहीं दिया है उस डेट तक, तो फिर वो कैंसिल ऑटोमेटिकली हो जाती है, तो आपका वीज़ा ऑटोमेटिकली रिड्यूस हो जाएगा, फिर आप टीयर टू या पीएसडब्ल्यू पे शिफ्ट कर सकते हो। तो मेरे हिसाब से सबको लेके आना चाहिए और फिर यहाँ आके अपना होराइजन देखना चाहिए कि आपका कैसी जॉब मार्केट है, कैसे आप अपनी एजुकेशन कर रहे हो या कहाँ कहाँ आप अप्लाई कर सकते हो। तो ये आज की वीडियो थी हमारे PLACEMENT YEAR के बारे में। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है तो मेरी Linkedin की या Instagram की या Snapchat की सारी मैंने डिटेल्स अपनी डिस्क्रिप्शन में डाल दी है या इधर भी आ रहा होगा तो आप उधर से मेरे को कनेक्ट कर सकते हो। तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, love from London, boy from India.